Hello friends, welcome to my channel Rahul Shera vlogs. मैं आपका फ्रेंड राहुल शेरावत। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Canada S D S category में वीज़ा अप्लाई कैसे करते हैं। तो एस डी एस की फुल फॉर्म होती है student direct stream. Canada S D S के बारे में मैं पूरी जानकारी पहले पिछली वीडियो में दे चुका हूं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो मैं लाता रहूँ आपके लिए। आपका सब्सक्रिप्शन कहीं ना कहीं हमें मोटिवेट करता है ऐसी वीडियो बनाने के लिए। और अगर आप वीज़ा से रिलेटेड कोई भी सर्विसेज चाहते हैं, वीज़ा पासपोर्ट से रिलेटेड, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर्स है, आप इनको नोट डाउन कर सकते हैं। और ये हमारी मेल आईडी है, आप इसके थ्रू भी कांटेक्ट करना चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में चलते हैं आगे की ओर। जी सी की पर साइन इन करना होता है। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो अकाउंट बना सकते हैं। तो मैं आपको एक अकाउंट बना के दिखा देता हूँ। तो आपको जाना होगा sign in with G C key पर, और यहाँ पर साइन अप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद I accept पर क्लिक कीजिए। फिर उसके बाद जो भी आप यूज़र नेम चाहते हैं वो चेकलिस्ट को जस्टिफाई करे, ये सारी चीज़ें उसमें होनी चाहिए, तब आप उस तरह का आप यूज़र नेम बनाएं। तो मैं एक यूज़र नेम बना लेता हूँ अभी के लिए। तो ये मैंने सारी कंडीशन फुलफ़िल कर दी है। तो ये मैंने अपना यूज़र नेम सेलेक्ट किया है। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड चूज़ करना है। जो भी आपको पासवर्ड बनाना है वो चेकलिस्ट इसको देख लीजिए, ये सारी चीज़ें उसमें होनी चाहिए। तो मैं पासवर्ड यहाँ पर बना लेता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं वो बना सकते हैं। कंफर्म में अपना पासवर्ड क्रिएट कीजिए, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। तो देख लीजिए, अगर आपने कंडीशन फुलफ़िल नहीं की है तो इस तरह से आ जाता है। तो पासवर्ड मैंने आ, कुछ गलतियाँ की हुई है, तो इस वजह से अब मुझे वो गलतियाँ ठीक करके दोबारा पासवर्ड बनाना होगा। फाइनली मैंने अपना यूज़र नेम बना लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्वेश्चंस अपने चूज़ करने होते हैं। तो रिकवरी क्वेश्चन में हम चूज़ कर लेते हैं what was your favourite subject, what was my favourite subject in school. जो भी आपका क्वेश्चन ठीक लगता है आप उसमें चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सब्जेक्ट चूज़ कर लिया है कि मुझे कौन सा स्कूल में पसंद था। तो मैं यहाँ पर इंग्लिश लिख देता हूँ। My memorable person, जो भी आपका मेमोरेबल पर्सन है उसका नाम लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कुसुम लिख देता हूँ, ये मेरी फ़िज़िक्स की टीचर थी, तो मैं उनका नाम मेंशन कर देता हूँ। और मेमोरेबल डेट में आपकी जो भी डेट है वो डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ और डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा।
कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मेल आईडी डालनी है, जो भी आप मेल आईडी यहाँ पर चूज़ करते हैं। तो अभी के लिए मैं मेल आईडी अपना डाल देता हूँ, ई पी एस ग्लोब वाला। उसके बाद मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि you have successfully created G C key. तो मेरा यहाँ पर सक्सेसफुली जी सी की क्रिएट हो चुका है। तो अपना जो भी यूज़र नेम है वो अपना याद रखिए। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपसे यहाँ पर कंफर्मेशन कोड पूछा जाता है जो कि आपकी मेल आईडी पर गया हुआ है। तो आप अपनी मेल आईडी पर जाइए, वहाँ से कंफर्मेशन कोड ढूंढिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मेल आ गया है। तो आप देख सकते हैं ये कोड आ चुका है। इस कोड को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है कंफर्मेशन कोड में। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। देखिए ये मेरा सक्सेसफुली हो चुका है और इसको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट फिर कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। इसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कीजिए। इसके बाद आपका अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपसे नाम, लास्ट नेम, आपका नेम ले, इसके बाद आपका अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपका नेम, लास्ट नेम और ईमेल आईडी ये सब पूछी जाती है, तो आप इसमें मेंशन कीजिए। उसके बाद अपनी लैंग्वेज प्रेफर कीजिए इंग्लिश। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको खुद अपने सिक्योरिटी क्वेश्चंस बनाने हैं और उनके आंसर भी आपको ही देने हैं। तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सिक्योरिटी क्वेश्चन बना दीजिए। तो मैं फर्स्ट क्वेश्चन बना के दिखाता हूँ आपको। What is your, तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क वगैरह कुछ नहीं डालना आपको। फिर नीचे टैब दबा के उसका आंसर लिख दीजिए। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन बना रहे हैं और उनके आंसर देने हैं। जो भी आपको क्वेश्चन बना रहे हैं उनको आप नोट डाउन कीजिए, उसके साथ में आंसर भी नोट डाउन कीजिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। जब भी आप ओपन करेंगे तभी ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो जब आप क्वेश्चन बना लेते हैं तो आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं मैंने सक्सेसफुली अकाउंट बना लिया है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर start an application, apply to come to Canada, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर विजिटर वीज़ा, स्टडी एंड और वर्क परमिट पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आपको सभी ऑप्शंस चूज़ करने हैं। तो यहाँ पर what would you like to do in Canada, तो यहाँ पर स्टडी आपको सेलेक्ट करना है। How long are you planning to stay in Canada, तो यहाँ पर आपको मोर देन सिक्स मंथ्स पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इसके बाद आपको थर्ड में आपको यहाँ पर अपना इंडिया चूज़ करना है।
What is your current country country territory of residence? If you are presently in Canada, you should select Canada. तो यहाँ पर आपको इंडिया चूज़ करना है। उसके बाद आपसे पूछा गया है do you have a family member who is a Canadian citizen और permanent resident and is eighteen year or older. तो यहाँ पर पूछा गया है कि आपका कोई फैमिली मेम्बर है जो कि कैनेडियन सिटीज़न है या परमानेंट रेजिडेंट है और उसकी एज अट्ठारह साल या उससे कम है, तो यहाँ पर मैं नो चूज़ कर देता हूँ। उसके बाद आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछी जाती है, तो अपने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आप मेंशन कर दीजिए और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको ये पूछा जाता है are you a lawful permanent resident of the United States, तो इसमें आपको यहाँ पर नो सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। तो इस क्वेश्चन में have you been accepted to a designated learning institution, इसमें आपको यहाँ पर यस सेलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद पूछा जाता है have you visited or lived in any one of the designated countries for six consecutive months in last year, तो आपको यहाँ पर नो चूज़ करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। तो इसमें आपको मेडिकल के बारे में पूछा जाता है कि आपने कि आपने मेडिकल करवाया हुआ है पिछले बारह महीने के अंदर, तो यहाँ पर आपको यस सेलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। Do you have a guaranteed investment certificate G I C of at least ten thousand, तो यहाँ पर जी आई सी एक गारंटेड इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट होता है जो आपको टेन थाउजेंड आपको इन्वेस्ट करना होता है उनके अकाउंट में, तो यहाँ पर आपको यस सेलेक्ट करना है। इसके बाद पूछा गया है did you pay your first year's tuition in full, तो यहाँ पर आपको यस सेलेक्ट करना है। Have you taken a language test in past two years, तो यहाँ पर भी आपको सेलेक्ट करना है यस। I E L T S जो भी आपने टेस्ट दिया है तो वो यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए, I E L T S या टी एफ में, तो यहाँ पर I E L T S select कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। Were all your results of listening, reading, writing and speaking on the international language testing system. इधर पूछा गया कि जो आपके रीडिंग और राइटिंग और स्पीकिंग में है उसमें छः या छः से ज़्यादा है आपके बैंड्स, तो आपको यहाँ से यस सेलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। What is your marital status, तो यहाँ पर आप अपना मैरिटल स्टेटस चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिंगल डालना है, ये नेवर मैरिड सिंगल पर मैंने क्लिक कर दिया। What is your province of destination? If you visiting multiple province, select the one in which you will be spending most of the time. तो यहाँ पर पूछा गया कि आप किस प्रोविंस में आप वहाँ पर स्टे करेंगे और कहाँ अगर आप मल्टीपल डेस्टिनेशन जाएंगे तो आप एक डेस्टिनेशन चूज़ कीजिए जहाँ पर आप ज़्यादा टाइम के लिए रहने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं ऑन्टारियो चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं।
तो अभी तक जो भी हमने क्वेश्चन का आंसर दिया है उनके बेसिस पर हम इस एस डी एस कैटेगरी के लिए एलिजिबल हैं। अब आप कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप दोबारा यहाँ पर कंटिन्यू क्लिक कीजिए। Do you have, इसके बाद पूछा गया do you have a valid work permit और study permit and need a visa to return to Canada. देखिए अभी हम फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको नो सेलेक्ट करना है और यहाँ पर नेक्स्ट पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपसे पूछा गया are you an exchange student, तो नो सेलेक्ट कीजिए। Is work an essential component of your studies, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि आपके लिए काम करना ज़रूरी है अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करने के लिए, तो आप यहाँ पर यस या नो अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ नो सेलेक्ट कर देता हूँ। Are you spouse, common law partner और child in certain skilled worker और सर्टेन टाइम इंटरनेशनल स्टूडेंट, तो आप इसको नो कर दीजिए। इसके बाद तो आप इन क्वेश्चंस को पढ़ सकते हैं, अगर आप इनमें से कुछ हैं तो यस या नो कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर नो सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। तो इसके बाद आपसे पूछा जाता है कि आप किसी फैमिली मेम्बर के साथ ट्रैवल कर रहे हैं जिनका ऑलरेडी canada visa लग चुका है। तो इसके बाद पूछा जाता है have you ever committed or been arrested for been charged with or convicted of any criminal offence in any country. तो यहाँ पर पूछा जाता है कि आपके पास कोई भी आपने क्रिमिनल एक्टिविटी आपने की है, तो इसके बाद आपको यहाँ पर नो सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पूछा गया do you want to submit an application for a family member, क्या आप कोई एप्लीकेशन सबमिट करना चाहते हैं फैमिली मेम्बर के लिए, तो यहाँ पर नो सेलेक्ट कर दीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपसे पूछा जाता है कि इस एप्लीकेशन के लिए एक्सेस आप किसी रिप्रेजेंटेटिव को देना चाहते हैं या फिर ट्रैवल एजेंट को, तो यहाँ पर हम खुद अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर नो सेलेक्ट कर देते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद पूछा गया in the past ten years have you given your fingerprints and photo for an application to come to Canada. तो यहाँ पर पूछा गया कि आपने पिछले दस सालों में क्या फिंगरप्रिंट्स दिए हैं कनाडा आने के लिए, तो यहाँ पर हम फर्स्ट टाइम जा रहे हैं तो यहाँ पर नो सेलेक्ट कर देते हैं, नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया है there are fees associated with this application, will you be paying your fees और are you fee exempt. तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको इसके लिए फ़ीस पेमेंट करनी होगी, तो आप यहाँ पर yes I will be paying my application fees, आप इस पर सेलेक्ट कीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि आप अपने डॉक्यूमेंट स्कैन या कैमरे से फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, तो आपको यहाँ यस सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो इसमें पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या आप इसकी ऑनलाइन फ़ीस पे करेंगे, तो यहाँ पर एक कार्ड्स के ऑप्शन है, इनमें से जो आपके पास कार्ड होना चाहिए, तो यहाँ पर यस सेलेक्ट करना है, आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अपने क्वेश्चंस को आप रिव्यू कर सकते हैं, कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो ये एडिट के ऑप्शंस हैं, आप इनमें से चूज़ करके उनको एडिट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको स्क्रॉल डाउन कीजिए और कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए।
फिर आपको स्क्रॉल डाउन करना है, फिर एक बार दोबारा कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी चेकलिस्ट जनरेट हो गई है। तो आपको ये चेकलिस्ट के अकॉर्डिंग अपने डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड कराने हैं। तो लगभग फ़ीस इसकी जो जा रही है two thirty five Canadian dollar है, जो कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया हुआ है। तो आपको वन बाय वन सारे डॉक्यूमेंट्स फिल करने हैं। तो यहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। अगर आप चाहते हैं वीडियो मैं उसके बारे में बनाऊँ तो मैं उसके बारे में भी बना दूँगा, नो प्रॉब्लम। और इसके बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट्स, आपको जो भी टेंथ ट्वेल्थ की जो भी अपने मार्कशीट्स हैं वो यहाँ पर, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको यहाँ पर अटैच करने हैं। उसके बाद आपको जो आपने जी आई सी सर्टिफिकेट आपका बनाया है टेन थाउजेंड कैनेडियन डॉलर का, वो आपको यहाँ अपलोड करना है। उसके बाद ट्यूशन पेमेंट फ़ीस जो आपने वहाँ की यूनिवर्सिटी की पेमेंट फ़ीस की हुई है तो वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। उसके बाद आपको अपना आई एल्स का जो टेस्ट है वो यहाँ पर आपको अपलोड करना है। इसके बाद लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस जो आपका ऑफर लेटर है वो यूनिवर्सिटी से आपको मिलता है, वो आपको यहाँ अपलोड करना है। इसके बाद अपने पासपोर्ट फ्रंट एंड बैक जो कॉपी है वो यहाँ अपलोड कीजिए। और यहाँ पर एक फ़ोटो, अपना डिजिटल फ़ोटो जो आपने स्कैन करके रख रखी है, आप यहाँ पर अपलोड कीजिए। इसके बाद जो आपका मेडिकल हुआ है उसका आपको यहाँ पर जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना है। इसके बाद आपको फैमिली इन्फॉर्मेशन फॉर्म आपको डाउनलोड करके ये फिल करना है और इसको अपलोड करना है। उसके बाद स्केड्यूल वन जो है ये भी आपको, तो इसको आपको डाउनलोड करना है और उसको फिल कर देना है। और क्लाइंट इन्फॉर्मेशन में जो भी आपके अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं, बैंक स्टेटमेंट है, I T R है, जो भी आप इससे रिलेटेड एप्लीकेशन से रिलेटेड प्रोवाइड कराना चाहते हैं वो यहाँ पर प्रोवाइड करा सकते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको उसकी पेमेंट कर देनी है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you very much friends.